आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 2.5 लाख से ज्यादा नए केस मिले। गणतंत्र दिवस पर दिल्ली के चप्पे चप्पे पर चौकसी, आज ही होगी वीरता पुरस्कारों का ऐलान, राष्ट्रपति करेंगे देश को संबोधित। विधानसभा चुनावों के बीच पीएम मोदी आज बीजेपी कार्यकर्ताओं से करेंगे संवाद। महाराष्ट्र के वर्धा में सड़क हादसे में सात मेडिकल स्टूडेंट्स की मौत। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने सपा पर कसा तंज, कहा लिस्ट नई है, अपराधी वही है। नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तराखंड खबरों की। खबर पौड़ी से है, जहाँ पर विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 के तहत बीते 21 जनवरी से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। वहीं आज दूसरे दिन 24 जनवरी को दो प्रत्याशियों की तरफ से नामांकन पत्र जमा किए गए। साथ ही समस्त विधानसभाओं के लिए 21 नामांकन पत्र बिके हैं, जिसमें विधानसभा के लिए श्रीनगर विधानसभा, लैंसडाउन विधानसभा और चौबट्टा खाल के लिए चार नामांकन पत्र बिके। जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे ने विधानसभा चुनाव प्रक्रिया को लेकर समस्त विधानसभाओं के आरओ को गंभीरता के साथ कार्य करने के निर्देश दिए हैं। सुल्तानपुर में कांग्रेस से टिकट न मिलने पर जगतार सिंह बाजवा नाराज हो गए। जगतार सिंह ने चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। उन्होंने सुल्तानपुर पट्टी में जनसंपर्क किया और कांग्रेस प्रत्याशी यशपाल आर्या पर केदारनाथ आपदा में घोटाला करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि जगतार सिंह बाजवा ने अगर इतना अच्छा काम किया था तो पार्टी क्यों बदलनी पड़ी।
देखिए, इसे चुनाव प्रचार भी कह सकते हैं और इसको पारिवारिक सलाह मशवरा भी कह सकते हैं। मेरा ये सब परिवार है, तो हम अब कोई निर्णय अगर ले रहे हैं आगे, आज सबका ये निर्णय बाजपुर के लोगों का हुआ चुनाव में जाना है, तो उस संबंध में आज थोड़ा हम पारिवारिक चर्चा कह लें या भविष्य की क्या प्लानिंग हो सकती है उस पर आज चर्चा करने यहाँ आया।
किन मुद्दों को लेकर चुनाव में जाएँगे? सामने यशपाल आ रहे हैं कांग्रेस से।
बस यही सबसे बड़ा मुद्दा है जो आपने अभी नाम लिया है। ये सबसे बड़ा मुद्दा है कि ये बाजपुर से दो बार इनको जिताया गया है और जब बारह में जिताया था तो इन्होंने बाजपुर के लोगों को बहुत बड़ा तोहफा दिया था कि केदारनाथ की आपदा घोटाले में इनका नाम आया, बहुत बड़ा।
तो सुल्तानपुर से एक खबर सामने आ रही है, जगतार सिंह बाजवा ने जनसंपर्क किया और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता सलीम रजा जुड़ चुके हैं। सलीम, क्या कुछ जानकारी है, आखिर क्या विवाद चल रहा है दोनों के बीच? हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है संवाददाता से। तो सुल्तानपुर से ये खबर है जहां जगतार सिंह बाजवा ने जनसंपर्क किया, चुनाव लड़ने का ऐलान किया है जगतार सिंह ने और उन्होंने सुल्तानपुर पट्टी में जनसंपर्क किया और कांग्रेस प्रत्याशी यशपाल आर्य पर केदारनाथ आपदा में घोटाला करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि जगतार सिंह बाजवा ने अगर इतना अच्छा काम किया था तो पार्टी क्यों बदलनी पड़ी। तो बड़ा सवाल उठाया है कि आखिर पार्टी क्यों बदलनी पड़ी अगर काम अच्छा किया था। साथ ही केदारनाथ आपदा में भी घोटाले का आरोप लगाया है। सुल्तानपुर में कांग्रेस से टिकट न मिलने पर जगतार सिंह बाजवा नाराज हो गए हैं। जगतार सिंह ने चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। उन्होंने सुल्तानपुर पट्टी में जनसंपर्क किया। कांग्रेस प्रत्याशी यशपाल आर्य पर केदारनाथ आपदा में घोटाले का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि जगतार सिंह बाजवा ने अच्छा काम किया था तो पार्टी बदलनी क्यों पड़ी। और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता सलीम रजा जुड़ चुके हैं। सलीम, क्या है पूरा मामला, आखिर केदारनाथ आपदा में घोटाले का आरोप क्यों लगाया जा रहा है?
मैम किस तरह की बात? हेलो।
सलीम, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
हेलो।
सलीम, आप तक मेरी आवाज पहुंच रही है? तो हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। उत्तराखंड की चकराता विधानसभा सीट पर कांग्रेस का कब्जा है, लेकिन बीजेपी प्रत्याशी पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष रामशरण नौटियाल और प्रीतम सिंह के बीच होने वाली राजनीतिक वर्चस्व की लड़ाई के लिए चकराता विधानसभा सीट बेहद ही लोकप्रिय है। भाजपा ने उत्तराखंड विधानसभा चुनाव 2022 के लिए प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। भाजपा ने चकराता विधानसभा सीट से Bollywood गायक जुबिन नौटियाल के पिता पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष रामचरण नौटियाल को चुनावी मैदान में उतारा है। प्रीतम सिंह को कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी संभाल चुके हैं। चलिए अब आपको सुनाते हैं कि क्या कुछ भाजपा प्रत्याशी ने कहा।
आज हम जो है यहाँ पर चकराता विधानसभा के जो प्रत्याशी भाजपा ने उनको बनाया है, रामशरण नौटियाल जी, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। पूर्व में देहरादून जिला पंचायत अध्यक्ष भी रहे हैं और चकराता विधानसभा क्षेत्र के लिए इनका बड़ा योगदान रहा है। कोरोना काल में भी लोगों की काफ़ी मदद की है। आइए उनसे जानते हैं कि उनको भाजपा ने अपना जो टिकट प्रत्याशी बनाया है, टिकट दिया है, क्या कहेंगे, किस प्रकार के विकास कार्य करेंगे, उनका क्या क्या मैनिफेस्टो होगा। सर ये बताइए कि भाजपा ने आपको इस बार उम्मीदवार बनाया, प्रत्याशी बनाया है, क्या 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 विकास करेंगे?
आपको नमस्कार।
देखिए, चकराता में पलायन बहुत हो रहा है, क्योंकि वहाँ रोज़गार का कोई साधन नहीं है, बेरोज़गारी। तो हमारा पहला, मेरा जो एक तरह से मेरा पहला जो वा, वादा कहूँगा और या मैनिफेस्टो कहूँगा, मैं सबसे पहले वहाँ जो बेरोज़गार बच्चे हैं उनके स्वरोजगार की मैं चाहता हूँ कि वहीं पर कोई ना कोई योजना आरंभ होनी चाहिए। ये ये बच्चों की संख्या हज़ारों में है, कई हज़ारों में है। तो पहला यह है, स्वास्थ्य की सुविधाएँ नहीं है। सांप के कटेगा अस्पताल पहुँचने से पहले ही मृत्यु हो जाती है, वहाँ है ही नहीं पूरे क्षेत्र में, एक एक्सरे मशीन तक नहीं है। माताएँ बहनें कई जो है वो सड़कों पर यूटिलिटी में डिलीवरी करती हैं, कर देती हैं, वहाँ जरिया नहीं है। पूरे प्रदेश में अगर ये देखें कि प्रसव के दौरान जो मृत्यु की दर है वो जौनसार बावर में सबसे ज़्यादा है। तो सड़कों में एक तरह से खुला ठेकेदारी भ्रष्टाचार हो रहा है और विधायक निधि की बंदरबांट, कोई ज़मीन पे काम नहीं है। पिछले पिछले 20 साल से कोई ज़मीन पे ये बता दे कि हमने विधायक निधि से ये काम किया है, कोई सवाल ही नहीं।
अच्छा, ये बताएँ सर कि पिछले 25 सालों से एक ही परिवार का राज है, माननीय प्रीतम सिंह जी वहाँ पे विधायक रहे हैं, इस किले को कैसे भेजेंगे आप?
ये तो जनता जनार्दन है, जनता ने हटाने का मन बना लिया। आप क्षेत्र में जाएं, लोग कहते हैं कि बहुत हो गया, अभी नहीं तो कभी नहीं का नारा दे रही है जनता। उन्होंने कुछ ऐसा किया ही नहीं। जो सरकारी योजनाएं हैं, इंटर कॉलेज खुलने ही है, जब हाई स्कूल खुलने हैं, प्राइमरी स्कूल खुलने हैं, ये सरकारी, ये उन योजनाओं में जो योजनाएं ऑनगोइंग योजना है, आगे शिक्षा के दूसरे विद्यालय भी खुलने हैं। लेकिन एक महाविद्यालय की रट लगाए प्रतिनिधि हमारा ये कहे कि मैंने महाविद्यालय खोला, तो चार दीवारी है, उसमें सब्जेक्ट नहीं है, टीचर नहीं है, एडमिशन नहीं है। एक आईटीआई अपने घर में खोला है, उस, उस आईटीआई में ट्रेड नहीं है कोई भी, एक ट्रेड है। आईटीआई के आपको पता कितने ट्रेड होते हैं। हमने नवीन चकराता टाउनशिप उन्नीस सौ सत्तानवे में मंजूर कराई, वहाँ के बेरोजगार युवकों के लिए और वहाँ के विकास के लिए, पर्यटनों के लिए। और इन महोदय ने पहले तो उस योजना के सारे पदपत्र कहीं ठंडे बस्ते में डलवा दिए 2002 में सरकार आते ही। उसके बाद 2017 में अपनी सरकार जाते जाते उसको निरस्त करवा दिया, टाउनशिप के सारे जियो निरस्त करवा दिए। तो आपको भी पूछना चाहिए कि भाई क्या ये जनोपयोगी योजना नहीं थी क्या जो आपने निरस्त करवाए?
या आपका क्या मोटिव है इसमें? तो इनको जन सरोकार से कोई मतलब नहीं है, इनको बच्चों के भविष्य से कोई लेना देना नहीं है। ये चाहते हैं कि जो बच्चा पढ़ा लिखा यहाँ ज़्यादा पढ़ लिख जाएँगे, नौकरी लग जाएँगे तो फिर हमें वोट नहीं पड़ेंगे, लोग बच्चों की आँख खुल जाएगी। लेकिन आँख तो खुल चुकी बच्चों की, पूरा नवयुवक आज सड़कों पे जो है परिवर्तन की बात कर रहा है।
अच्छा सर, चकराता जो क्षेत्र है वो पर्यटन के लिहाज से, तीर्थाटन के लिहाज से अति महत्वपूर्ण है। निकट कालसी शिलालेख है, महासु हनोल मंदिर है, क्या कुछ ऐसा करेंगे?
देखिए, ये तमाम जगह जो है विकसित करने की है। जैसे मैंने कहा नवीन चकराता टाउनशिप जो है अभी पुरोड़ी जगह है चकराता के समीप, वहाँ से लेके जमुना नदी तक, लखवाड़ डैम तक उसको स्वीकृत किया है। सड़क के एक डेप्थ में नेशनल हाईवे है, चकराता मसूरी नेशनल हाईवे, तो उस पर उस पर ये टाउनशिप जो है बनेगी। इसके बाद हमारे पास बहुत ही बेहतरीन टूरिस्ट स्पॉट है, खड़म्बा है, मुंडाली है, बुद्धेर है, एक चोइला टिमा टिम्बा है, कथियान है। इन पर्यटक स्थलों में कुछ ना कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर, कुछ सुविधाएँ करनी पड़ेगी ताकि टूरिस्ट वहाँ जाए और उसको उसको नेशनल मैप पे लाने के लिए कुछ सरकारी स्तर से भी काम करने होंगे। इनकी सोच ही नहीं है ये, इनकी कोई सोच ही नहीं है। कोई एक योजना ये बता दें, मुझसे आप पूछ रहे हैं तो मैंने कहा कि नवीन चकराता टाउनशिप, ये अपने नाम से कोई एक योजना बता दें जो इनके ना अपना दिमाग लगा के कहा होगा कि भाई ये मैंने इलाके के लिए अलग से सोचा है, कुछ नहीं।
सचमुच यहाँ पे जो पूर्व जिला पंचायत श्री रामशरण नौटियाल जी को भाजपा ने अपना जो है प्रत्याशी बनाया है और नवीन चक्रोता टाउन टाउन प्लानिंग की उनकी एक पहले से ही उनकी जो अपनी एक वो रही है कि चक्राता का विकास कैसे हो। अब देखना है कि रामशरण नौटियाल जी इस किले को भेदने में कहाँ कितना सफल होते हैं, आने वाला वक्त बताएगा। उत्तराखंड से prime TV news channel है।
कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर में वायरस फिर घातक होने लगा है। अब हर दिन मौत का आंकड़ा तेजी से बढ़ रहा है। श्री महंत इंदिरेश अस्पताल में पाँच, एम्स ऋषिकेश में दो और दून मेडिकल कॉलेज चिकित्सालय, सिंजरी अस्पताल, हल्द्वानी मेडिकल कॉलेज और बेस अस्पताल श्रीनगर में एक एक मरीज की मौत हुई है। तीसरी लहर में एक दिन में हुई ये सर्वाधिक मौत है। इधर प्रदेश में कोरोना के तीन हजार चौसठ नए मामले मिले, जबकि कोरोना दर ग्यारह दशमलव सात छह प्रतिशत रही है। राहत इस बात की है कि पिछले 24 घंटे में कोरोना के दो हजार नौ सौ पिचासी मरीज ठीक भी हुए हैं। तो कोरोना के मामले लगातार सामने आ रहे हैं, लेकिन तीसरी लहर के अभी तक सर्वाधिक मौत के मामले बीते दिन सामने आए हैं और राहत भरी बात ये रही कि रिकवरी मामले भी काफी ज्यादा है। दो हजार नौ सौ पंचानवे मरीज ठीक भी हुए हैं, कोरोना से रिकवरी की है।
गणतंत्र दिवस के तीन दिन बाद दिल्ली में 29 जनवरी को होने वाले बीटिंग द रिट्रीट समारोह में इस बार कुमाऊनी धुन छाना बिलौरी भी सुनाई देगी। सेना की ओर से जारी विवरण पुस्तिका के अनुसार इस साल के समारोह में बजने वाली 26 धुनों में छाना बिलौरी भी शामिल है। उत्तराखंड के हल्द्वानी निवासी बीना तिवारी ने उन्नीस सौ सड़सठ में आसपास पहली बार इस गीत को आकाशवाणी लखनऊ में रिकॉर्ड कराया था। तो गणतंत्र दिवस पर कुमाऊं की धुन गूंजेगी, बीटिंग रिट्रीट समारोह में बजेगी ये धुन। गणतंत्र दिवस पर लोकगीत सुनाई देगा बीटिंग रिट्रीट के दौरान। इस बार कुमाऊनी धुन छाना बिलौरी सुनाई देगी। सेना की ओर से जारी विवरण पुस्तिका में इसका बत, इसके बारे में बताया गया है और इसके अनुसार इस साल के समारोह में बजने वाली 26 धुनों में छाना बिलौरी भी शामिल है। उत्तराखंड के हल्द्वानी निवासी बीना तिवारी ने उन्नीस सौ सड़सठ के आसपास पहली बार इस गीत को आकाशवाणी लखनऊ में रिकॉर्ड भी कराया था। हरिद्वार में 26 जनवरी और विधानसभा चुनावों में आतंकी घटनाओं से निपटने के लिए anti terrorism squad alert mode पर है। आतंकी घटना होने की स्थिति में रिस्पांस टाइम और दूसरी एजेंसियों के साथ कोऑर्डिनेशन जांचने के लिए एटीएस ने हरिद्वार में मॉक ड्रिल की। देर रात तक मॉक ड्रिल चली। क्षेत्र में चार आतंकियों के घुसने की सूचना टीम को दी गई है। मॉक ऑपरेशन में टीम लगी हुई है और बैकअप के लिए देहरादून से भी टीम बुलाई गई है।
आ, ये जो भी मॉक ड्रिल है ये अभी 26 जनवरी जो गणतंत्र दिवस है और विधानसभा के चुनाव आ रहे हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए की गई है। क्योंकि हर की पौड़ी बहुत ही संवेदनशील इलाका है तो इसमें हमारी जो भी एटीएस की ड्रिल है उसका मेन पर्पज़ यही है कि हमारी जो फोर्स है एटीएस फोर्स है उसकी उसकी ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस को चेक करने के लिए ड्रिल रखी गई है। और आपसी सामंजस्य और कोऑर्डिनेशन कैसा है बाकी टीमों बाकी टीमों के साथ डिस्ट्रिक्ट पुलिस, चिकित्सा इकाई, सिंचाई विभाग, उनको चेक करने के लिए ड्रिल रखी गई।
रुड़की में भाजपा विधायक प्रदीप बत्रा आज अपने सैकड़ों भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ नामांकन करने के लिए हरिद्वार के लिए रवाना हो गए, जहां पर वो रुड़की के भाजपा प्रत्याशी के रूप में अपना नामांकन किया। भाजपा विधायक प्रदीप भारतीय ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी विश्व की नंबर एक पार्टी है, जिसका संगठन बूथ स्तर पर मजबूत हुआ है। पन्ना प्रमुख से लेकर पूरे संगठन को बेहद मजबूत किया गया है। जैसा भाजपा का संगठन है, ऐसा किसी दूसरी राजनीतिक पार्टी का नहीं है। सभी लोग एकजुट हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी पूरी मजबूती के साथ विधानसभा का चुनाव लड़ेगी। इसी के साथ प्रदीप बत्रा ने इस दौरान दावा किया कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2022 में पूर्ण बहुमत के साथ सरकार आ रही है।
हम हरिद्वार करने जा रहे हैं और जिला कार्यालय में जो है नामांकन करेंगे और सभी में बहुत उत्साह है, सभी पार्टी के कार्यकर्ता, सभी पदाधिकारी हैं। जिलाध्यक्ष जी हमारे वहाँ पहुँच चुके हैं। हमारे प्रभारी मनोज गर्ग जी भी उपस्थित हैं और हमारे साथ हमारे मंडल अध्यक्ष अभिषेक चंद्रा जी और प्रवीण संधू जी भी नामांकन के लिए जा रहे हैं। और नामांकन करने के बाद एक बार चुनाव प्रचार और चुनाव की प्रक्रिया जो है गति पकड़ेगी और बहुत आगे हम लोग निकल चुके हैं। और विपक्ष तो मैं समझता हूँ कि अभी टिकट भी नहीं कर पाया तो ये विपक्ष की बौखलाहट जो है वो साफ दिखाई देती है। और ये सीट भारतीय जनता पार्टी झोली में बहुत मजबूती के साथ डालेंगे और ये वादा करते हैं धामी जी से कि रुड़की की सीट जो है।
जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे ने वर्चुअल माध्यम से एनआईसी कक्ष पौड़ी में विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 के तहत माइक्रो ऑब्जर्वरों के साथ बैठक की। उन्होंने संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया कि पोलिंग बूथ पर गंभीरता से कार्य करना सुनिश्चित करें। उन्होंने कहा कि जिन बूथों में मतदान के दौरान समस्या उत्पन्न होती है, ईवीएम मशीन खराब या फिर पीठासीन अधिकारी की गलती सहित अन्य जो भी परेशानी आती है उसकी रिपोर्ट तैयार करें। साथ ही उन्होंने कहा कि मतदान प्रक्रिया के समय विवाद हो जाता है तो उसका संक्षिप्त विवरण भी देना सुनिश्चित करें, जिससे विवाद के कारण का पता चल सकेगा। उन्होंने बताया कि जनपद में नौ सौ सैंतालीस बूथों के 50% बूथों में वेबकास्टिंग की व्यवस्था की गई है। जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर जोगदंडे ने आयोजित वर्चुअल बैठक में संबोधित माइक्रो ऑब्जर्वरों को निर्देशित किया कि मतदान स्थलों में कोविड 19 गाइडलाइन का विशेष ध्यान दें। पौड़ी विधानसभा सीट पर एक बार फिर से कांग्रेस ने अपने पूर्व प्रत्याशी नवल किशोर पर ही दोबारा भरोसा जताया है। उन्होंने उन्हें चुनावी रण में उतारा है। कांग्रेस प्रत्याशी नवल का मानना है कि इस बार वो भाजपा को बैकफुट पर लाकर चुनाव में जीत सुनिश्चित करेंगे। कांग्रेस प्रत्याशी नवल का कहना है कि भाजपा सरकार की नाकामियों का फायदा भी उन्हें इस बार जीत हासिल करने में मददगार सिद्ध होगा। आगे उन्होंने ये भी कहा कि पार्टी की ओर से उन पर जताए गए भरोसे पर वो खरे उतरेंगे।
पौड़ी विधानसभा की जो दुर्दशा इन पाँच सालों में हुई है, मंडल मुख्यालय की जो दुर्दशा इन पाँच सालों में हुई है, इससे पूर्व कभी भी इतनी दुर्दशा पौड़ी विधानसभा की मंडल मुख्यालय पौड़ी की नहीं हुई है और इसकी जिम्मेवार भारतीय जनता पार्टी की राज्य सरकार है। निश्चित रूप से जिनको भारतीय जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को बड़ी आशा और विश्वास के साथ में वोट दिया था, वो सब लोग जो युवा साथी हैं, जो व्यापारी वर्ग है, जो कर्मचारी वर्ग है, जो महिला वर्ग है, तो हर वर्ग इस सरकार से परेशान है। और 2022 में जनता ने मन बना लिया है कि उत्तराखंड में कांग्रेस।
कलियर थाना परिसर में क्षेत्राधिकारी रुड़की विवेक कुमार और कलियर थाना अध्यक्ष ने ग्राम प्रहर चौकीदारों के साथ एक गोष्ठी का आयोजन किया, जिसमें क्षेत्र के चौकीदारों को गर्म जैकेट और टॉर्च वितरित किया गया और चुनाव को लेकर सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए। इस दौरान सीओ विवेक कुमार ने अपील करते हुए कहा कि आपके पास जो भी सूचना आए पुलिस को दे, जिससे समय रहते अपराध को रोका जा सके। गांव के चौकीदार के पास अपनी अपने गांव की जानकारी रहती है, इसलिए सभी लोग अपनी जिम्मेदारी का पालन करेंगे और तत्काल सूचना पुलिस को देंगे।
जो हमारे ग्राम चौकीदार हैं, जो थाना कलियर ग्राम अंतर्गत जो हैं, उनमें जो एसओ कलियर और थाना कलियर के माध्यम से जो जैकेट और नेम प्लेट और टॉर्च वगैरह का जो वितरण जो अभी आज के दिन किया गया, साथ ही साथ एक गोष्ठी की गई ताकि हम फ्री एंड फेयर इलेक्शन यहाँ पर करवा।
तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।